आज नवरात्री का तीसरा दिन है वैसे तो नवरात्री की तैयारियां करने के लिए एक सब्ता पहले से ही सावसफाई, साजावट और धेर सारी तैयारियां शुरू हो जाती है लेकिन इन तैयारियों के साथ साथ लोग अपने बचाव के लिए भी नए उपाय धूनने लग जाते हैं ऐसा कहा जाता है कि नवरात्री के समय भगवान के साथ साथ भूत प्रेतों के सारे दरवाजे खुल जाते हैं और इन नौ या दस दिनों में ही काला जादू सबसे जादा असरदार होता है इसके बचाव के लिए कई लोग हाथ पेरों में काले धागे बान लेते हैं तो कुछ हर समय अपने पास माचिस या लोही की कोई चीज या सेफ्टी पिन या कंगन रखते हैं इस समय पर लड़कियों को बाल खूलने की मना ही होती है ऐसा कहा जाता है अगर किसी से छिपकर खुले बालों को काड लिया तो तोटके करवा सकता है या फिर खुले बालों में नकरात्मक हवा जल्दी लगती है तो वही कहीं जगा पर ऐसे भी मानेताई हैं कि इस समय पर खुश, बुदार, सेंट, परफ्यूम और शिंगार नहीं करने चाहिए नेक्स्ट नाइट नियूज भूश प्रिया से मंता कि रिपोर्ट अगर आप भी मनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एजिटर, कैमरा मैं या पर स्क्रिप्ट राइडर तो हमेज संपल्च करें